हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों यहाँ पर 29 अक्टूबर की बड़ी खबर आई है UPTET 2019, जो कि इसके फॉर्म 1 नवंबर से भरे जाने हैं। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले आपको ये बड़ी गलती अगर आप कर दोगे तो आप परीक्षा नहीं दे पाओगे। तो दोस्तों अगर आप यूपी टेट में फॉर्म भरने वाले हैं तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिए दोस्तों, और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। तो दोस्तों इस बार बड़ा बदलाव हुआ है, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप सभी लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, ताकि जैसे मैं अपडेट लाता रहता हूं यूपीटीटी से संबंधित और शिक्षक भर्ती से रिलेटेड। तो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, जानते हैं क्या है आज का बदलाव। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ दोस्तों, जैसा कि यहाँ पर 2018 में जो पेपर हुआ था यूपीटीटी का, तो उसमें दोस्तों बहुत से अभ्यर्थी फॉर्म को भर नहीं पाए थे, इसलिए यहाँ पर वेबसाइट नहीं चली थी। तो दोस्तों यहाँ पर अब की बार यहाँ पर बहुत ही कम समय दिया जा रहा है फॉर्म भरने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो अपडेट है, सबसे पहले आपको पता होगा यहाँ पर UPTET 2019, जैसा कि आप सभी लोगों को यूपीटीटी की तैयारी करने वालों के लिए बड़ी खबर है, आपको यह डेट्स जानने बहुत ज़रूरी हैं। तो दोस्तों आप सभी लोगों को डॉक्यूमेंट्स तैयार रखना है और फॉर्म भरने के लिए बहुत कम समय है। तो दोस्तों आप फॉर्म भर जो फॉर्म भरना है जल्दी से भरना है, और वेबसाइट में बहुत प्रॉब्लम रहती है, तो आप ज़रूर से ज़रूर फॉर्म भर देने और अच्छा रहेगा। दोस्तों इसका फॉर्म 1 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, तो दोस्तों आपके लिए बड़ी खबर है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको डेट्स जाननी ज़रूरी है। दोस्तों अगर आप यूपीटीटी की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अगर फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं तो आप तो मतलब तैयारी में आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले डेट भी ज़रूरी जाननी है अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, अगर पास होना चाहते हैं। तो दोस्तों ये है रजिस्ट्रेशन की जो डेट आई बताई गई है, आपको जानना ज़रूरी है। 1 नवंबर का फॉर्म स्टार्ट होगा और 20 नवंबर तक इसके फॉर्म भरे जाएंगे। मात्र 20 दिन इसमें आपको दिए जाने हैं। तो इससे क्या होगा, आपको 20 दिन में आपको फॉर्म भरना है। तो दोस्तों जैसे 1 तारीख से फॉर्म भरना है, जैसे आपको अगर अच्छे से आपको एग्ज़ाम की तैयारी करना है तो आप जल्दी से इसका फॉर्म भरना है होगा, ठीक है। अगर आपको प्रॉब्लम, प्रॉब्लम होती है तो आप बाद में भी भर सकते हैं, लेकिन वेबसाइट बहुत बिजी हो जाती है और आपको एग्ज़ाम को ध्यान में रखते हुए आप एडमिट कार्ड जो है 12 दिसंबर को आ जाएगा। तो दोस्तों आप समय भी नहीं बचा है, आप पढ़ाई भी करिए। और जो इसकी एग्ज़ाम डेट है 22 दिसंबर की बताई गई है। रिज़ल्ट अवेलेबल है 21 जनवरी 2020 को। तो दोस्तों और आपको बताना होगा दोस्तों, दोस्तों आप सभी लोग अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए। तो दोस्तों आप समय नहीं है, आज हो चुकी है 29 तारीख। 29 तारीख की ये बड़ी खबर मैंने आपको बता दी है दोस्तों।
और एक नवंबर से फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इतनी थी जानकारी। अगर दोस्तों मेरा वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब इसलिए कर लेना, मैं पल पल की अपडेट यूपीटीटी से लाता रहता हूँ। चलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। धन्यवाद।